तो देखिए, महागठबंधन के सभी मंत्रालयों का विस्तार हो चुका है, नए मंत्री बन चुके हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ लालू प्रसाद यादव के बड़े पुत्र Tejpratapyadav नाराज हैं। नाराजगी की वजह यह है क्योंकि पहले उन्हें पंद्रह से सत्रह का जो महागठबंधन था उस समय उन्हें बड़ा मंत्रालय मिला था, स्वास्थ्य मंत्रालय मिला था और Tejpratapyadav खुश नजर आ रहे थे। लेकिन इस समय दावा था Tejpratapyadav का कि उन्हें स्वास्थ्य मंत्रालय दिया जाए क्योंकि स्वास्थ्य मंत्रालय में बहुत काम अधूरे हैं जिसे Tejpratapyadav पूरा करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उन्हें वो मंत्रालय नहीं मिला है, उन्हें पर्यावरण मंत्रालय मिल गया है और इसको लेकर Tejpratapyadav बहुत नाराज है। हालांकि नाराजगी अभी जाहिर नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन उनके जो करीबी हैं वो बता रहे हैं कि Tejpratapyadav नाराज हैं क्योंकि पहले जो मंत्रालय था वो बड़ा मंत्रालय मिला था, अभी का जो मंत्रालय है वो छोटा मंत्रालय है, जिसकी वजह से ये नाराजगी बढ़ रही है और ये नाराजगी बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगी। हालांकि अभी Tejpratapyadav विभाग में गए हैं, वहां पर अपना पदभार संभाल रहे हैं और वहां के जो अधिकारी हैं उनका स्वागत अच्छे तरीके से कर रहे हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ Tejpratapyadav नाराज भी हैं। जब शपथ लेकर बाहर निकल रहे थे राजभवन से, उस समय उनकी नाराजगी दिखी। TejashwiYadav को जो बुलेट प्रूफ गाड़ी मिली है उस गाड़ी में पहले सीट पर Tejpratapyadav बैठे हुए थे, लेकिन खुश नजर नहीं आ रहे थे। आमतौर पर आपने देखा होगा कि जब भी कार्यकर्ता को Tejpratapyadav देखते हैं तो खुशी अपना जाहिर नहीं करने उतर जाते हैं, कार्यकर्ताओं के साथ बातें करने लगते हैं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। Tejpratapyadav अपनी गाड़ी से निकल लिए और फिर वहीं दूसरी तरफ सचिवालय पहुंचे हैं, अपने कार्यालय का मुआयना किया है, पदभार संभाल लिया है, लेकिन स्वास्थ्य मंत्रालय तेजस्वी ने अपने पास रख लिया है। इसका कारण ये है क्योंकि अगर स्वास्थ्य मंत्रालय किसी को दिया जाता तो Tejpratapyadav उनसे पर्सनल दुश्मनी ले लेते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। स्वास्थ्य मंत्रालय को TejashwiYadav ने अपने पास रखा है क्योंकि TejashwiYadav ने ये कहा है कि इस मंत्रालय को मैं अपने पास रखूंगा, इसलिए भी Tejpratapyadav ने समझौता कर लिया है। लेकिन ज़्यादा दिन तक ये समझौता नहीं हो पाएगा। लगातार Tejpratapyadav ये दावा कर रहे थे कि स्वास्थ्य मंत्रालय उन्हें दे दिया जाए क्योंकि उस विभाग में बहुत सारे काम अधूरे रह गए हैं, उसको पूरा करना चाहते हैं। हालांकि ऐसा हुआ नहीं। पर्यावरण मंत्रालय Tejpratapyadav को मिल गया है और Tejpratapyadav ने पदभार भी संभाल लिया है। अब बहुत जल्द आप उनका एक्शन देखेंगे। जिस तरीके से स्वास्थ्य मंत्री दो हज़ार पंद्रह से सत्रह तक तेज प्रताप का आप एक्शन देख रहे थे, अब फिर से पर्यावरण में उनका एक्शन देखने को मिलेगा।
भाजपा में एन डी ए की जब सरकार थी तो भाजपा के मंत्री नीरज बबलू के पास ये विभाग था और अब ये विभाग महागठबंधन के सरकार में Tejpratapyadav को मिल गया है और Tejpratapyadav इस विभाग से ज़्यादा खुश नज़र नहीं आ रहे हैं। नाराज़गी है लेकिन अभी जाहिर नहीं कर पा रहे, बहुत जल्द जाहिर भी करेंगे। और जब Tejpratapyadav का गुस्सा जब सामने आता है तो बहुत सारे लोग शिकार उसके होते हैं, यहाँ तक कि उनके छोटे भाई TejashwiYadav भी इसका शिकार होते हैं। कई बार हो भी चुके हैं। आपने देखा होगा कि कई बार TejashwiYadav अपने बड़े भाई के गुस्से का शिकार बन चुके हैं। और अब नया सरकार बना है और उस नए सरकार में एक नया पदभार मिला है Tejpratapyadav को, और उस विभाग को कैसे चलाएंगे Tejpratapyadav, ये देखने वाली बात होगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें the India top.